दोस्तों महान आचारिय चानेक्ये ने कहा था कि जिस व्यक्ति ने ये समझ लिया कि क्या, कब, कहां और कितना बोलना है उस व्यक्ति को सफल होने से कोई भी नहीं रोक सकता। ऐसे व्यक्ति की सफलता सुनिश्चित है। जिस तरह कमान से निकलावा तीर कभी लोट कर वापिस नहीं आता, ठीक उसी तरह से मूँ से निकले शब्द कभी वापिस नहीं आते। शब्द और भाषा हतियार है और कमजोरी भी। सही समय पर सही शब्दों के प्रियोग से इंसान परिशानियों से बच सकता है। लेकिन बिना सोचे समझे बोले गए शब्द इंसान की मुसीबत को बढ़ा देते हैं। द्रोपदी का ये बोलना कि अंधे का पुत्र अंधा मैं क्लियर कर देता हूं कि साइलेंट रहने का मतलब ये नहीं है कि आपको पूरे दिन एक भी शब्द नहीं बोलना है। चुप चाप रहना है। मोन का मतलब है बेवज़ा शब्दों का प्रियोग नहीं करना है। जहां जरूरत है वहां ही बोलना है। अपने लक्षय पर जोट ओन। सो लेट्स बिग्गेन। पर बात करते हैं तो स्टूडेंट्स उनकी बात को बिल्कुल ध्यान से सुनते हैं। लेकिन जब अचानक टीचर या स्पीकर बोलना बंद कर देते हैं तो सभी लोग आश्चरिय में पढ़ जाते हैं। अरे क्या हो गया भाई कम्यूनिकेशन बंद क्यों हो गई। मैं आपके उपर जाता है और अगर आप कम बोलते हो जरूरत हो तभी बोलते हो तो लोग आपकी बातों को ज्यादा महत्वदेंगे लोग आपकी बात को उन लोगों की तुलना में ज्यादा प्रिफरेंस देंगे ज्यादा याद रखेंगे जो लोग बिना जरूरत के चटर प दूसरे इंसान को ये सोचने पर मजबूर कर देती है कि आखिर आप क्या सोच रहे हैं तो बस इसी चीज़ का आपको फाइदा उठाना है सामने वाले को ये सोचने दें कि आप क्या सोच रहे हैं मैं आपको example के तुरू explain करता हूँ मान लो आप कोई deal final कर रहे हो तो सामने वाली party को जल्दी से yes या फिर no कहने के जवाब मत दो कुछ seconds का pose लो आपकी ये चुपी सामने वाले इंसान को परिशान करेगी और वो सामने वाला इंसान बोलकर आपकी इस खामोशी को भरना चाहेगा उनको सारी बातें बोलने दें इससे आपको बाचीत आगे बढ़ाने में मदद मिलेगी और आपका side बाचीत के दोरान ज्यादा भारी रहेगा दोस्तों अगर आप एक मजबूत relationship बिल्ड करना चाहते हो तो इससे पहले आपको trust यानि विश्वास बिल्ड करना होगा और विश्वास तभी बिल्ड होगा जब आप सामने वाले इंसान की बातों को ध्यान से सुनोगे यानि बाचीत के दोरान बोलोगे कम और सुनोगे ज्यादा ऐसा करने से दूसरे इंसान को लगेगा कि आप एक अच्छे इंसान हो सामने वाले की बात को अच्छे से सुनते हो किसी को भी नजर अंदाज नहीं करते हो और तभी तो वो आपकी बातों को अच्छे से सुनेगा और ट्रेस्ट बिल्ड होगा दोस्तों आपने इसे कई सारे लोगों को देखा होगा जो कोई प्रशन पूछने के बाद रुखते ही नहीं है अपनी बखबख चालू रखते हैं या फिर दूसरे को बोलने का मोका ही नहीं देते अगर आप भी ऐसा करते हो तो आपको दूसरे इंसान के परस्पेक्टिव को जानने का मोका ही नहीं मिलेगा लोग आपके प्रशनों का जवाब ही नहीं देंगे इसलिए कोई भी प्रशन पूछने के बाद आप साइलेंट हो जाओ अपना ओपीनियन मत दो लोगों का क्या ओपीनियन है उस बात पर उस प्रशन पर ये जानने की कोशिश करो शायद आपको कुछ नया सीखने को मिल जाए कुल मिलाकर प्रशन पूछने के बाद आप जितना जल्दी चुप हो जाओगे आपको उतना जल्दी आंसर मिलेगा स्वामी विवे कानंद जी जो अपनी बुद्धी मता और विजडम के कारण पूरी दुनिया में जाने जाते हैं उनमें भी एक्वालिटी देखने को मिलती है वो अपने गुरु राम किशन जी से जब भी कोई प्रशन पूछते थे तो अपना उपीनियन तो बाद में देते थे लेकिन पहले प्रशन पूछने के तुरंट बाद चुप हो जाते थे ताकि वो अपने गुरुदेव की क्या राय है उस प्रश्ण को लेकर उस बात को लेकर ये जान सके दोस्तों साइलेंस एक सोफ्ट पावर है सोफ्ट पावर से मेरा मतलब एक ऐसी पावर से है जिसकी हल्प से आप सामने वाले से बिना लड़े उसे हरा सकते हैं इसका सबसे बैतरीन एक्जांपल है मातमा गांदी जी जो कि सत्य और आहिंसा के मार्क पर चले थे और बिना लड़े ही उन्होंने अंग्रेजों को धूल चटाई थी महात्मा गंदी जी जानते थे कि अगर हमने अंग्रेजों से लड़ाई की तो हम उनसे कभी नहीं जीत पाएंगे उन्होंने soft power का इस्तमाल किया और अंग्रेजों को हराया कई बार लड़ने से और जगडने से problem solve नहीं होती चुप हो जाने से और शांत रहने से problem solve हो जाती है दोस्तों The Quiet Book के ओथर सुजैन कैन अपनी बुक में बताते हैं कि thoughtful silence इनसान को कई सारी मुशीबतों से बचा सकती है मेरा एक दोस्त लेपटोप खरीदने जा रहा था तबी उसको रास्ते में बरसों पुराना एक दोस्त मिलता है जो उसको बोलता है कि तुम जहां लेपटोप खरीदने जा रहे हो उसी के पास में एक घर है वहां मेरा ये समान डिलिवर कर देना वो अपने दोस्त को नह नहीं बोलता है और उसका समान ले लेता है लेकिन जहां समान डिलिवर करना था वो घर उस दुकान से काफी दूर था उसका बहुत सारा समय बरबाद हुआ उस आइटम को डिलिवर करने में बाद में जब वो दुकान पर पहुंचा तो वो दुकान बंद हो चुकी थी उसे अपने दोस्त पर बहुत ज़्यादा गुस्सा आया इसी लिए हमें हमेशा हा नहीं कहना चाहिए ना कहने की और साइलेंस की पावर को समझना चाहिए तो दोस्तों इन सब बातों से आप ये तो समझ चुके होंगे कि silence में बहुत ज्यादा पावर है silence की पावर को underestimate नहीं कर सकते silence आपको बहुत सारी मुसीबतों से बचा सकती है और अगर आप भी वीडियो में बताएगी बातों को अपने जीवन में उतारते हो जहां जरूरत है वहीं बोलते हो तो definitely आपको बहुत ज्यादा फाइदा होगा तो दोस्तों I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी अगर ये वीडियो आपको पसंद आई तो इसे लाइक करें अपने दोस्तों के साथ शेर करें और ऐसी गजब की वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर से कर देना मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में तब तक के लिए टेक केर लव यू ओल, ओल दे बेस्ट